आजादी की जंग के दोरान एक सबेरे मिगविल हिडालगो की सेना गुवान जुआटो में घुस गई और पूरे इलाखे को घेर लिया कई घंटे के खून खराबे और मार काट के बाद एक बे खौफ सिपाही जिसका नामल पिपीला था उसने दर्वाजे पर आग लगा दी ताकि उसकी सेना अलहो दिगा पर कबसा कर सके पर यह थाज़। जीत का शोर जारों और फैल गया और असर पूरे शहर पे दिखाई देने लगा जल्दी करो सारी मेटल के चीज़े अंदर पहुचाओ जोजीवान इन्हें जाने मत देना क्योंकि वो जानता था कि उसे जंग लड़ने के लिए पैसों की जरूरत होगी इसी लिए हिडालगो ने तोपे और मोहरे बनाने के लिए एक फाउंडरी की शुरुआत की जिसने देश की आजादी में बहुत बड़ा योगदान दिया ये बहुत अच्छा है गुआन जातों छोड़ने से पहले अपनी सबसे कीमती चीज एक वफादार सिपाही को दे दी अरे उम्मेदे इस पे टिकी है और तुम पे भी बहुत जिम्मेदारी है अच्छी तरह से निभागदा इसे मैकसिको की आजादी के लिए बनाया गया था जल्द ही उस सिपाही के खसम की परिक्षा ली गई शाही सेना की हुकूमत वापस आ गई उन्होंने सिपाही को बंदी बनाया और उसे मैकसिको शहर में ले गए उस पर बहुत जल्म किये गए लेकिन उसने कभी मोह नहीं खोला कि संदूक कहा है धीरे धीरे वो लोग उसके बारे में भूल गए और उसे एक अंधेरी कूठरी में छोड़ दिया वहाँ आकेले मरने के लिए जब सिपाही बूढ़ा हुआ और मरने के करीब आया तो उसने उस जगह का एक नक्षा बना दिया अटिक है आपनी दाना शच्छ पे अधि test एरिक चलो ना यार फुटबॉल खेलने चलते हैं नहीं आ सकता मुझे पापा की शॉप में मदद करनी है फिर से यार भूल जाओ उसे वो लड़की तुझे कभी भाव नहीं देगी मुझे ये सपना तो देखने दो ओमार तुम आखिर इन सब वीडियो का क्या करते रहते हो ये सब बकवास है तुम्हें पता भी है क्या इसके बारे में तुम्हें पता है नेवले अपने सांसों का इस्तमाल करके दूसरों को आकर्शित करते हैं तो क्या? इसका ये मतलब है कि वो दोनों प्यार में है या ऐसा भी हो सकता है कि उन्हें स्कूल से नफरत होगा इसलिए शायद वो हमेशा ऐसा ही करते हैं छोटे भाई तुम पागल हो चुके हो चलो चलते हैं अब उसे रख भी दो बाई अपना प्याल रखना चल पी ने बहाँ ठीक है चल मिलता हूँ बाई वापस दो मुझे वापस दो तब तुम आ गये बचाने के लिए हाँ क्या चाहिए तुमें ओ हो हो देखो ये पूछ रहा है मुझे क्या चाहिए इधर इदर आ तु तो क्या सोचा है तुमने शामिल होने वाले हो या नहीं मैं ना क्या चुका हूँ मुझे स्कूल में मेरी मदद के लिए कोई चाहिए तुम्हारा वक्त बरबाद नहीं जाएगा फिर से सोच लो तुमने सुना नहीं तुम मुझे नीचा दिखा रहे हो छोड़ दो इसे जोड़ दो इसे ऐसा मत करो एरिक तुम्हारा फैसला कलत है हमें अकेला छोड़ दो वर्ना मैं चिलाँगी और ये तुम लोगों के लिए अच्छा नहीं होगा जरा शांती से तुम नहीं जान दी कि तुम किस से पंगा ले रही हो जाने मन तुम लोग उठाओ मैं देखता हूं उसे एई चल्दी चल्दी वो देखो जा अंदर तु वहाँ उपर जाओ तुम भाँ बढू जाओ टू दो जोगalnız कुझ कुझ अ एंस एंस wanna ये बूज एthink जो एंस जया रुक जाओ रुको अभी नहीं अभी थैंक्यू वो भाग रहे हैं वो रहे हैं वो वो रहाँ रहाँ कि और रहाँ प्रेंगितों औरते हैं कि बादो प्रेम करें Live औरसे हैं जबूए अबूए तरब अबूए तरबूपशा करें भागो चल्दी अरे क्या कर रहे हो अरे मेरा फोल मेरा फोल चल्दी चलो चलो उपर जाओ मुझे उठा लो तुम्हें उठाओ या उन्हें पकड़ू देखे मेरा यकिन कीजिए बस थोड़ा सा वक्त चाहिए और हमें मिस्टर मार्टीनेज मैं यहां बहाने सुनने नहीं मैं यहां आपको यह याद दिलाने आया हूँ कि बहत्तर घंटे में बैंक इस जगह को जब्त कर लेगी अगर अपने कर्ज नहीं चुकाया तो लेकिन हम इस जगह में रहते हैं अभी कहां जाएंगे इस वक्त सर एक सेकेंड मेरी बात तो सुनिये आराम से अपने बैल्ट निकालो जल्दी लेकिन बैल्ट क्यों जल्दी करो आठीक है मैं जा रहा हूँ यह बहुत पतली है इसे मुझे दो क्या हूँ क्या हूँ क्या हूँ बहतर घंटे हैं आपके पास मिस्टर माटीनिस मैं चलता हूँ पर एक शब्द नहीं चुपचाप अपने कमरे में जाओ लेकिन वो एक बच्चा है हाँ क्या तुम ठीक हो हाँ मैं ठीक हूँ मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है तुम लोगी तीसरी बार बात करूँ अब तो वो हमें गैरिज भी यूजने करने देंगे तुम अपने भाई से मदद क्यों नहीं मांगते हो उसका तो नाम भी मेरे सामने मतलो मैंने पहले भी कहा है तुम्हें पक का यकीन है यही है नक्षे के हिसाब से यही होना चाहिए वो कैद खाना यह देखो ऐसा ही तो लिखा है ना इसमें गुड मॉडनिंग बच्चे नीन तो अच्छी आई ना बोलो तुम बिमार तो नहीं हो नहीं मैं ठीक हूँ मैं बार बार पापा की परिशानी के बारे में सोच रहा हूँ तो मैं इस बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है कोई रास्ता निकल आएगा अंकल कारलो से मदद क्यों नहीं मांग सकते बहुत साल पहले उनकी बेहन से लडाई हुई थी और वो तब से बात नहीं करते और वो यहां रहते भी नहीं है पर हम परिवार है ना हाँ बिल्कुल परिवार मुसीबत में एक दूसरे के काम आता है हाँ तुम सही कह रहे हो चलो अपना बेट बना लो कैसे हो तुम अच्छा हो मैं तुम भी ठीक हो ना बिल्कुल देखो मार्टिन यही बग से एक्वास केलियंटिस जा रहा है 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 तुम बाहर जा रहे हैं वहा है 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 पम पर आप अर्टों भाहर जा रहे है हाँ, पॉर्फेक्ट, दियान से मार्टेन, ये नाजुक हैं ओमार, तुम यहां क्या कर रहे हो? पूछने आया हो कि तुम मेरा ख़जाना डूडने में मदद करोगे या नहीं? कौन सा ख़जाना? मेरा फोन, उसमें मेरे लिए बहुत सारी जानकारिया हैं, पता है, बहुत कीमती है उस फोन को भूल जाओ, अब तक तो उस फोन को बेज दिया होगा मुझे यकीन है कि अब तक वहीं होगा, तुम मेरे साथ चलोगे या नहीं? क्या तुम्हारी बेहन जानती है तुम मेरे साथ हो यह उसी का आइडिया है मैं जानता हूँ मैं यह करके पश्थाओंगा हाँ चलते हैं हाँ मैं कर शाम को मिलता हूँ हाँ बिल्कुल हरे यह पाली चीज पुछे पसता है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है है हाटो जरा तयार हो जाओ अपनी बेहन को बता दो तुम्हारा ख़जाना मिल गया ओके मैं जानती थी मैंने तुम्हें मना किया था ना फिर बे तुम यहां पर क्यों आए हाट एडवेंचर में खत्रा तो होता ही है ना इसमें नया क्या है खत्रे मोल लेना इंट्रेस्टिंग होता है और वैसे भी तुम मेरी मम्मी नहीं हो लेकिन मम्मी ने कहा है कि तुम्हें मेरा कहना मानना होगा समझे तुम माना करो पर मैं एरिक के साथ है था तो यह कोई खुश होने की बात नहीं है तुम्हें नौ साल के बच्चे की जान में डालने में शर्म नहीं आती मैं दास साल का हूँ ये कोई मजाक नहीं जो तुम हस रहे हो मैंने तो सोचा था लगता नहीं कि तुम जादा सोचते हो अरे घुसा क्यों हो रही हो वो देखो क्या हुआ एरिक कल वाले लोग है इस दरफ चलती चलो चलती चलो यह तो सब्वे है तुम पागल हो क्या इसमें ढाई हजार बोल्ट का करेंट होता है चलो चलो इस तरफ बहते रहेगा क्यों? पता नहीं जरूर यही जगह है तुमने पिछली कोठरी के बारे में भी यही कहा था यही है, यही है सब कुछ यही होना चाहिए नहीं, यहीं पर है तुम्हें कैसे पता हो? यह पत्थर देख रहे हो, आज़ादी के टाइम का है यह गुवान जाटो शहर का नक्षा है बहतर यही होगा कि खजाना यहीं आसपास ही हो यह क्या है? यह जरूर हिडल्गो शहर पहुँचने का नक्षा होगा यह नक्षा हमें जरूर हिडल्गो के खजाने तक पहुँचाएगा देखना क्या उसने खजाना कहा? हाँ, शाद खजाना ही गा अब तुम्हें यकीन आया मेरी बात पर? अब हम माला माल हो जाएंगे, माला माल और यह हमारी पार्टनर्शिप के नाम मेरी तरफ से बिच्छू से भी ज्यादा जहरिला हूँ मैं अपना काम अकेला ही करता हूँ मुझे माफ कर देना नक्षा तुम्हारे पास है क्या? बताओ कैसा नक्षा? मैं तुम्हें दूसरी बार नहीं पूछूँगा उन बच्चों को अकेला छोड़ दो ये क्या है? एए! कहां भाग रहे हो? क्या मैंने सुना सुना? देखो तुम अपने काम से मतलब रखो मैं वही करता हूँ जो मेरा दिल कहता है चल दियाओ चल दियाओ इस तरफ बार लगता है वो निकल गया एरिक को भूल जाओ वो किसी खजानी की बात कर रहा था क्या उसने ग्वान जुआटो कहा था? हाँ और मुझे पता है कि और कहां पर है क्या है यह तुम्हें क्या लगता है मेरे नन्हे शैतान? क्या लगता है तुम्हें? क्या हमें कॉरिजॉन जाना चाहिए? ठीक है ठीक है इंपुट डेस्टिनेशन गवाना हुआतो लोकेशन सर्च डिस्टेंस 373 किलोमेटर्स अप्रॉक्सिमेट टाइम फोर आवर्स गवाना हुआतो बेचारों उमार सब मेरी घलती है वो मुझसे दूर कैसे चला गया? पता नहीं एक सेकेंड के लिए मेरा ध्यान भटक गया था शान्त हो जाओ कुछ भी नहीं होगा उमर बहुत अकलमंद है शायद वो आदमी उसे ना देखे और वो कार से बाहर निकल जाए गुआना हुआ तो अब हम क्या करेंगे? पता नहीं मेरे मम्मी पापा तो माल डालेंगे मुझे वो वीकेंड के लिए बाहर गया और पहले दिन ही ये सब हो गया हमें वहां जाना होगा तुम्हारे मम्मी पापा से मदद मांगे क्या? मेरे मम्मी पापा कल के बाद मुझे अपने कमरे में कैद होना चाहिए था जब उन्हें पता चलेगा मैं वहां नहीं हूँ तो नाराज हो जाएंगे हमें गुआनो हाथ तो जाना ही होगा हम बस ले सकते हैं मेरे अंकल वहां हमारी मदद कर देंगे पर पैसे तो इतने ही है तुम्हारे पैस कुछ है? कुछ भी नहीं हम वहां पहुच सकते हैं उस कैप से? कुछ अंतर रहु चलो अंतर रहु वह ठीक तो है हम वह अभी हाइवे पर है फिक्र मत करो उस मोटू को तो पता भी नहीं होगा कि वह उसके साथ है तुम तो चुपी रहो तुम्हारी यह वज़े से हम वहां गए थे उमर ने कहा था कि वह तुम्हारा है और तुमने मान भी लिया तुम्हारे मम्मी पापा का क्या वो कल वापस आ रहे हैं और फिर धर्जडे को वापस चले जाएंगे वो दूर ही रहते हैं क्या हाँ वो बहुत ट्रावल करते हैं मेरे वाले तो कहीं नहीं जाते वो जो तुम पर चिला रहे थे तुम्हारे पापा है हाँ उन्हें फिक्र हो रही थी हमें निकाला जा रहा है सच में? हाँ ग्वाना हतों में मैं अपने अंकल से बात कर पाऊंगा और उनसे मदद लूँगा यह क्या है? मैं नहीं जानता शायद किसी नक्षे का हिस्सा है यह उस मोटू का है वह आदमी का जो मर क्या ड्रागन्स का रास यह तो खाजाने का नक्षा है तुम्हें क्या लगता इसका क्या मतलब होगा? नहीं जानता पर इस खाजाने और ड्राइगन वगयरा की बाते बात में करेंगे ओमार को ढूनना जादा ज़रूरी है वो मोटा खडू उसका इंतजार नहीं करने वाला यह लो पेट्रोल बारदे ला जी सर आपकी काट वहाँ पर खड़ी है तो बताओ अब क्या करेंगे अपना फोन दिखाओगी जरा मुझे अपने ममी को फोन करना है हाँ बिल्कुल यह लो तुम्हें भूग लगी है? बहुत ममी तुम कहा हो अभी तक? मुझे लगा तुम्हें कुछ हो गया है मैं ठीक हूँ मैं रात से अपने दोस के घर पे हूँ लेकिन तुमने मुझे फोन क्यों नहीं किया मैं तो पुलिस को फोन करने वाली थी अभी उसकी जरूरत नहीं मैं ठीक हूँ ठीक है मुझे अपने दोस्त का एड्रेस दो अभी ममी आपके आवास नहीं आ रही पैरेक पैरेक तुमने अपनी ममी से बात कर ली उन्हें फिक्र हो रही है उनका कहना है कि हम लेओन के साइट पे हैं और अगर हम एक और रोड पकर कर चले नहीं सॉरी बताना भूल गया कि बैटरी लो है अब हम मुमार से बात कैसे करेंगे हमारे पास पब्लिक फोन के लिए पी तो पैसे नहीं बचे है ना मुझे नहीं पता था ऐसा होगा अच्छ ठीक है इतरा आओ अच्छ एक्स्क्यूज मी अंकल क्या आप हमें गवना हतों छोड़ देंगे पैसे है तुमारे पास है बैठो छोड़ देता हूं पर हमारे पास तो पैसे नहीं है इसे कहां पता है हुआ है तुम्हारे माबाप तुम्हें अकेले घुमने देते हैं पापा की कार में कुछ दिक्कत हो गई थी तो ट्रक टो करके लेके गई वो गुआना हाथों में हमारा इंतसार कर रहे हैं तुम दोनों भाई बहन हो तुम्हारी शकले तो नहीं मिलती नहीं हम दोस्त हैं मुझे लगा था तुम दोनों छोटा कपल हो नहीं कि बिल्कुल नहीं कि दोसों नबबए हुए है कि अ मुझे पता था ये दुनों नन्ना कपल ही है कि देखाओ कि नहीं कि अ कि अ आओ वो यह नहीं है पता नहीं वो कहां होगा मुझे डून रहे हो गया तुम क्या कर रहे हो मैं इसे जरूर अपलोड करूंगा लगता है कि वो सुराग की तलाश में है चलो आओ मेरे पास उसकी और बिच्चू की कमाल की वीडियो है पता नहीं वो उसे कैसे कंट्रोल करता है ओमार आमें मैक्सिको सिटी वापस जाना होगा तुमने मुझे बताये क्यों नहीं कि तुम ठीक हो मैंने फोन किया था लेकिन लगा नहीं हाँ इसकी ममी से बात करते वे बैटरी लो हो गई तो अब क्या करना है अपना फोन मुझे दोगे मुझे अपने अंकल से वापसी के लिए टिकेट के पैसे मांगने है वापस से क्या मतलब है तुमारा हम कजानी की तलाश नहीं करेंगे मोटू ने उसके लिए आदमी को मार डाला सुनो ये हमारी प्रॉब्लम नहीं है हमें इसी वक्त लोटना होगा मेरे फोन में भी बैटरी कम है अब बस भी करो इतनी है कि पूरे दिन चल जाएगी और वैसे भी तुम फालतू चीज ने रिकार्ड करते रहते हो पहली बात तो ये फालतू चीज नहीं है मैं इन्विस्टिगेट करता हूँ और दूसरी बात ये है कि ये फोन मेरा है तो मैं फैसला लूँगा कि इसकी बैटरी कब खत्म होगी और कब नहीं एक कोईन मिलेगा प्लीज मुझे एक कोईन दे सकते हैं थैंक यू बहुत सी ग्लाश शॉप मिली है शायद उनकी हो हमारे पास बस दो कॉल करने लाइक पैसे हैं ओके मुझे समझ आ गया कि तुम मेरे बिना कुछ नहीं कर सकते है तुमारे अंकल कहां काम करते हैं ग्लास फ्रेक्टरी में हमारी तरह नाम क्या है स्टोर का मैंने कहा मुझे नहीं मालूम अंकल का नाम ये रहा कार्लोस मार्तिन्स लो मिल गया बज़रा है फोन उठा लेंगे वो लो बात कर लो कर लो बात थैंक्यो मेरे भाई हलो कार्लोस अंकल बोल रहे है एह दे क्या सर्प्राइज है तुम अकेले हो या तुम्हारे साथ तुम्हारे मम्मी पापवी है नहीं मैं यां अकेला हूँ कुछ दोस्तों के साथ हूँ मुझे मिलना है बताओ कहां हो 28D September Street पर अच्छी बात है मैं तुमसे मिलने वही पर आता हूँ ठीक है अलहॉंडिया दी पर हाँ ठीक है मैं तुमसे वही मिलता हूँ ओके अलहॉंडिया जहां आटे और मक्ये के दुकान है है ना तुमने आटे और मक्ये कहा देलकुल सही ग्रान डिटे इस पर हिलडालगो की जंग की शुरुवात में इस पर कबजा कर लिया गया था नहीं, खजाने का नक्षा तुम्हारे पास है, तुमने बताया क्यों नहीं तुमने कभी पूछा नहीं ये जरूर अलहॉंडिया होगा ये ताज है राजा का मुझे ये किला लगा यकीन से नहीं कह सकते, ये कोई किला नहीं है यकीन से नहीं कह सकता खजाना इसी शहर में होगा सोने चांदी के सिक्के और जेवरात पता नहीं और क्या क्या होगा वहाँ हम उस मोटे को उसे ढून कर बेचने नहीं दे सकते शांत रहो नहीं रह सकता सुनू चुप रहो तुम्हारा एडवेंचर खत्म हो नहीं वाला है मेरे अंकल को आने में देड लगीगी तो हम चल कर देखती क्यों नहीं क्या पता हमें कुछ मिल जाए मुझे यकीन है ये खाजाने वाले ही कौइन्स है ये देखो हाई तुम इसे देख सकते हो पर इसे चुना मता ये वाला तुम यह स्कूल के साथ आये हो हाई ये मॉर्लोस के हैं हाँ ही दाल्क के है क्या मतलब की नहीं है अलहूंडिका पर कबजा करने के बाद हम डाल्कों मेक्सिको के पहले मोरे बनाने के लिए एक फ़ौन्डीं खोली थी लेकिन वप उस वक्त नहीं बना पाया था क्योंकि सिपाहियों ने फिर से उस इलाके पर कबजा कर लिया था और यही उसकी कहानी है अब तक की ओ नहीं मैंने कहा था न एक तरफ जहां उस फाउंडरी में बनाया गया एक भी सिखा कभी नहीं पाया गया कुछ हिस्टॉरिकन्स ये भी कहते हैं कि कुछ बनाय भी गये थे उस वक्त फाउंडरी कहा है फाउंडरी तो यहां से बहुत ही दूर है हसंडिया आउट्सकर्ट के प्रिंस बैरिक के साथ राजकुमार की बैरिक्स के साथ उसका हगदा राजकुमार है बेशक किस राज की बात कर रहे हो तुम ये एक कहानी है ओमार को इसका शौक है ये एक वीडियो गेम है आप तो जानती है आज कल की बच्चों को इसमें दुल्चस्पी होती है ये जरूर अलहॉंडिगा होगा और ये बैरिक्स है हमें वहाँ जाना होगा इतने खडूस मत बनो वो लड़की बहुत अच्छी थी तुमने तो बाई तक नहीं कहा ताज और नक्षा एक राजकुमार का था किसी राजा का नहीं राजा को हो या राजकुमार का कोई फर्क नहीं पड़ता समझे तुम्हारे अंकल जैसे ही आएंगे हम तुरंद वापस चले जाएंगे ताज और नक्षा राजकुमार का है किसी राजा का नहीं इक्जाक्ली उसने खून किया और दोबारा भी कर सकता है भागो चले रुको इसका भाग रहे हूँ उसे पकड़ो हमें उन वच्चों को रोखना होगा लगता हूँ कुछ चुरा के भाग रहे हैं ओमार इधर आओ टाउन फ्लोर क्लियर है सरूर सेकंड फ्लोर पर होँगे तुपी दर्ट हामें देख रहा हूँ उमार, इधर हो ई अ अ आ आए़ज़ क्चरश में आपस्टार का क्षुवँज इस्मू स स остав utilizing पङ्ची हची चस जुब नहीं पार्टनर, यहां हमें कुछ नहीं दिख रहा है, वो बच्चे बदा नहीं कहा जले गए, ओके, कॉपी, भीची आजाओ कहीं दिखें, नहीं पार्टनर, कहीं नहीं मिले, चलो, बगमाँ, पार्टनर… नहीं से छॉन झाणार... बगमाँ जुछान कनृjekt कहती है औुपी आया ? पाई प्अ बगमाँ inkalaus स्टर। च्शलो पाकुरो यंब तो बताओ तुमे कुछ दिखा क्या नहीं हाहाा? हुआ लुक भुक फस्पेल 2ð टोब करों। चलो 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 तौनिके रो उपढ़ा अराम से आजो आजो इस दरफाओ चुछ उम वाँ अबस्ण वाँ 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 वWasज हुप तेरी तो है हुप तेरी तो हुप तो हरी एका का रातु मों गहापर हुआ हुआ है हुआ है है तुम लोग ठीक हो मुझे और्टोग्राफ दो ना पेटा इस सही समय नहीं है छोड़ो ये सब चलो निकलते हैं तुम लोग जो ना शुक्रिया बाई हाँ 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 और समाल कर जाना आज कल के बच्चे भी ना चला अंदर आओ अलाई बद़ जो आजू ऊहाँ ऊप्क कर दंदर टह पाँ कर श." आएलाईोंटोंग CH就到 के जुछ आओपोग। औरे में अधिक अंकल कहां जा रहे हो तुम रोखो उन्हें क्या हो रहा है किया आप इनके पिता है नहीं मैं इसका चाचा हूं मुझे शक है कि ये म्यूजियम से कुछ चुरा कर भाग रहा है क्या ये सच खेंदी एरिक? नहीं, उसकी जेब में देखिए नक्षा है पर म्यूजियम का नहीं है मैंने आपको बोला था ना ये वीडियो गेम है लेकिन ये काफी दिल्चस्प है हाँ रख सकते हैं उसे, सौरी ये म्यूजियम का नहीं है तर असल इन ही लोगों की गलती है इन्होंने भागना शुरू कर दिया होगा ना हम गार्ड्स डेखकर डर गए थे कुछ गलत फहमी हो गई होगी मैं मार्टीना हूँ, म्यूजियम की कियर टेकर मैं चलती हूँ, मिलकर अच्छा लगा आपसे कार्लोस मार्टीनिस क्यूरेटर कमाल की थी न जब वो गार्ड्स को पीछे भगा रहे थी तब नहीं ब्रिक्फरस्ट किया है, तुम लोगों को शायद भूख लगी हो फिकर की कोई बात नहीं, शुक्रिया मुझे तो बहुत भूख लगी है, मैंने कल से कुछ नहीं खाया मैं भी बस बेहोश होने वाला हूँ यह जो सामने है कमाल का चीला क्विल्स बनाता है, जलके खाएं क्या हाँ, बिलकर क्या तुम यहीं से हो नहीं मैक्सिको सिटी से हम मैक्सिको में ही रहते हैं, क्या मुझे लगा तुम इसके साथ रह रहे हो, हम यहाँ एक साथ आए हैं अकेले अब ये मत कहना कि तुम बिना पर्मीशन के आए हो ए रिक आप क्या कर रहे हो तुम्हारे पेरेंट्स को समझाना होगा मुझे उन लोगों को तुम्हारी चिंता हो रही होगी मैं तुम लोगों के पेरेंट्स को भी कॉल करूँगा वो भी परेशान हो रहे होंगे मुझे आसे कुछ बात करनी है क्या बात करनी है तुम्हें तुम्हें कोई प्रब्लम है क्या बैंक पापा की शौप जब्द करने वाला है मैं आपसे मदद मांगने आया हूं तुम्हारे पापा ने भीजा है नहीं मैं अपनी मर्जी से आया हूँ आई ये सच बोल रहे है ये वही जगह हुनी चाहिए एक औरत जो गाना गा रही है मेरे नन्हे शैतान दोस्त जाओ जाकर दर्वाजा ढूंडो समझे दर्वाजा ढूंडो सर ये एक प्राइवेट रहरसल है आप यहां नहीं रूख सकते सकते प्राइव जबहाद ऑ्राइवेगट रहरसल हुआ आप बांप कि दुरत बचल कोना दोज़िए ऊड़़् जढ़िए यह पूर्प में दो विखिए अब दूप आप कि अब कि अब कि अब अब आप अब अब यह क्या हो रहा है तुम एरिक को भेज कर मुझे ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हो क्या बाद में बात करते हैं ना मैंने तुम्हारे डैड से बात की हाँ मैंने देखा वो किसी का भी मुड़ खराब कर सकते है थोड़ी दिर में वो पहुँचने वाले है और मुझे तो वो गुसे में लग रहे थे आपने मेरे पापा से बात की? नहीं, पर मैंने वोइस मैसेज छोड़ा है शुक्रिया मैंने गहा न तुम मेरे साथ सुरक्षित हो और मैं सुरक्षित हो आपको काम पर जाना होता है क्या? नहीं, कोई ज़रूरी तो नहीं है मेरा भतीजा रोज थोड़ी नहीं मुझसे मिलने आता है भले ही बीना पर्मीशन के आता हो तो तुम क्या करना चाहते हो? बोलू क्या? ये नक्षे वाला हाथसा होने से पहले क्यूरेटर ने कहा कि हमें राजकुमार के बैरेक्स पर जाना चाहिए मरियाना मैं वहाँ कभी नहीं गया इरापाउट के रास्ते में पढ़ता है या आउट्स्टिक में है तो क्या करें? मम्मी पापा के आने से पहले वहाँ जाना चाहता हूँ पर अचानक तुम्हें हिस्ट्री में इतना इंट्रिस्ट कैसे आ गया? मरियाना ने कहा था वहाँ जाना मत भूलना वो वहाँ काम करती है वो वही रहती भी है रेवोलूशन वगेरा के टाइम के दोरान मारियाना ने हमें बताया था मतलब कि हम भी वहाँ पर एक बार तो जाहीं सकते हैं तुम इससे पहले कभी ग्वान्जवाटो आये हो नहीं तुम्हें ये शहर अच्छा लगेगा रेडियो आन कर दो रेडियो किसलिए आन करना है तुम बार बार इस नक्षे को क्यों देखते हो मैं भी यही पूछने वाली थी यह खजाने का नक्षा है खजाने का नक्षा ये तो बहुत ही इंट्रेस्टिंग बात हुई मुझे तो लगता था कि आज कल के बच्चों को बस वीडियो गेम में दिल्चस्पी रहती है बिल्कुल ये एक वीडियो गेम ही तो है अरे ये तो कहीं से भी पुराना नहीं लग रहा है काफी मॉडर्ण लग रहा है तो चलो फिर आसपास देखते हैं चलो आसपास देखते हैं क्या है वाँ ये तो जरूर बैरेक्स होंगे ये ही डालगो है सुनो ये आदमी तो पिल्कुल टर्नल वाले आदमी के जैसा लग रहा है ना ये तो हू बहू है अठारह सो दस के प्रिंस ड्रागन रेजमेंट के बैरिक्स के इंचार्ज यहाँ पर इनके बारे में बहुत कुछ लिखा है ल्यूटिनेंस जोस का घर ड्रागन्स का राज देश के सर्ताज का वफादार जिन्होंने सालो जेल की सजा काटने के बाद दम तोड़ दा खजाने को इन्होंने चुपाया था नक्षा इन्होंने बराया था तो फिर वो बुड़ा आदमी नहीं वो 200 साल पहले था इसलिए तो नक्षा इनकी जेल के अंदर मिला तुम्हारा मतलब वो राजकुमार का ड्रागन था हमें नक्षे के दूसरा हिस्सा चाहिए होगा मेरा भी बिल्कुल यही कहना है बिल्कुल मतलना मैं सच में बहुत हैरान हूँ मुझे कभी नहीं लगा था कि तुम दोनों इतने दूर तक पहुँच जाओगे अगर तुम बस थोड़े और बड़े होते तो मैं तुम्हें काम पे रख लेता नहीं हमें पता है तुम अपने आदमियों के साथ क्या करते हो अब बिजनेस की बात करें नक्षे का अधा हिस्सा मेरे पास है बाकी का हिस्सा तुम मुझे दे दो और मैं इसे छोड़ दूँगा चलो बाकी का हिस्सा दो मुझे दे दो नक्षiese दे दिए अब उसे छोड़ दो छोड़ दूँगा पर पहले ये बता दूँ कि अगर मैं तुम्हारी जगा खड़ा रहता तो सीधा खड़ा रहता मेरा ये नन्हा सा दोस्त ये तभी काटता है जब इससे जान का खत्रा रहता है अगर चुपचप खड़े रहे तो ये रेंगता रहेगा लेकिन काटेगा नहीं इसका काटना ना काटना आपके बरताओ पर निर्भर है प्लीज कुछ करो तुम्हें रिकॉर्ड करना पसंद है ना सॉरी मेरा मतलब वो नहीं था तुमने इतनी देर क्यों लगाई अगर मैं मर जाती तो मैं घबरा गया था क्या हुआ तुम लोग ऐसे लड़कियों रहे हो अले पीज़े आटो ये बढ़िया था चलो चलते हैं आपके और पापा की बहस क्यों हुई थी तुम्हारे दाता जी के जाने के बाद हम दोनों ही शॉप के इंचार्ज थे तो मेरे दिमाग में आया कि चलो शॉप में कुछ बदलाव करते हैं जैसे कि कुछ नए तरह के एक्क्विप्मिंट्स खरीदना और शॉप को और बढ़ाना पर तुम्हारे पापा कोई इतराज था वो चाहते थे सब पुराने जैसा ही रहे जब सब ठीक है तो बदलने के क्या ज़रूरत है अब सोचता हूँ तो बेवकूफी लगती है लेकिन उस वक्त हम दोनों ने एक दूसरे को भला बुरा कहा उसके बाद हम लोग अलग हो गए यह मेरे पापा का फोन है नहीं काम का फोन है बाद में फोन करता हूँ सेल फोन यह मैंने पहली क्यों नहीं सोचा किसका सेल फोन तुम्हारा तुमने मोटू की वीडियो बनाई है न हाँ बनाई है तो शायद हम नक्षे का दूसरा हिस्सा देख सकते हैं हाँ एक मिनट का है हाँ ये ये यहाँ दो उस लड़की के दिल में जो गाने गाती है ड्राइगन का रास उस लड़की के दिल में दफन है जो गाने गाती है खजाना सिंगर के दिल में है अरे बा, हमने सुलजा लिया तुम्हारे मम्मी पापा आने ही वाले है एरिक अब ये खजाना खजाना खेलना बंद भी करो एक दिन के लिए इतना एडवेंचर काफी है अब गेम खेलना बंद कर दो ये कोई गेम नहीं है मेरी बात सुनो एरिक तुम बिना पर्मीशन के अपने घर से भाग गए किसी और की गाड़ी में बैठ है और यहां ग्वांजवाटो तक आ गए तुम्हारे पास खाने तक के पैसे नहीं थे तुम अब नखरे दिखाने की हालत में नहीं हो ये कोई नखरा नहीं है क्या मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है प्लीज हमारी मदद कीजे हमें खजाना पाकर ही शान्ती मिलेगी तुम किस खजाने की बात कर रहे हो एरिक ये एक गेम है जो मैं भी मज़े के लिए खेलता था अपने बच्पन में एरिक अब तुम बड़े हो गए हो तुम्हें समझ में आना चाहिए कि ये गेम है एक मिनिट रुको हलो मैं उसे ढून कर रहूंगा जरा होल करना एरिक एरिक कम ओन कम ओन चलो चले बस इसी की कमी थी गवाहो का कहना है कि इन सब की शुरुआत होई जब एरिक ने एक बच्चे का स्केटबोर्ड चुरा लिया और भागने लगे क्योंकि वो बदमाश लोग उनका पीछा कर रहे थे जो भी हो मुझे बच्चो को स्टेशन ले जा कर उनका बयान तो लेना ही होगा है ना पर इसमें इनकी कोई गलती नहीं है क्या तम ठीक हो एरिक? हाँ ये बस चोटी मोटी चोट है उसे ऐसा करना पड़ा क्योंकि वो बदमाश लोग उसके पीछे पड़े हुए थे माफ करना मुझे बच्चो को स्टेशन तो ले जाना ही होगा और उनका बयान लेना ही होगा परिस ओपरा से इंस्पार है कमाल का है हॉल वहाँ पर ग्रीज मुशेस के पेचल के पुत्ते हैं वहाँ पर और वो बहुत ही अच्छा है हाँ ग्रीक गॉड़ेस है जो की पेंटिंग, योजिक और आर्ट को इंस्पार करती है बहुत ही अच्छा है यहीं रुको में अभी आती हो मुझ पर गोली चलाई गई आप इस बात को क्यों नहीं समझ रहे हैं अरे आप समझने की कोशिश करें ने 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 जल्दी आज़ो जल्दी करो पुझे बच्चों का बयान चाहिए ये मरवाएगा किसे दिन अब ये कहा जा रहे हैं उन्होंने मुझे थेटर के बारे हैं पूछा था शायदो वहीं जा रहे होंगे मैंने उन्हें रुकने के लिए कहा था लेकिन मैं बार बार तुम्हारी बातों में फज जाती हूँ वो जरूर मोजास होंगे मैं बार तुम्हारी मुझे नहीं लगता कि यहां पर होगा पर क्यों इसका इनाउग्रेशन 1903 में हुआ यही डालगों के बात की बात है चलो चले तो खजाना जरूर उस खान में होगा तो हमें वहां जाना चाहिए जलपरी के खान के दिल के बीच चलो चलते हैं का जा रहे हो तो अ मेरमेट के पास खान में हाँ आप हमें ले जा सकते हैं उसे तो काफी साल पहले ही बन कर दिया गया था प्लीज ले चलिए बैठ जाओ टैंक यू ओ नहीं वो मोटू यहां भी पहुच गया फिर मिलेंगे थैंक्स कि इस पापा का फोन है उठाना मत हम खान से निकलने के बाद उन्हें खुद फोन कर लेंगे कि झाल जो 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 बुमा झाल. यह पक्का बंद होगी समाल की जाना होगा ड्राइगन अग्राइब यह प्राइब बनर्णफ घंद अव्राइब प्राइब है अट ऑह है कि यह एंड दो यह अऑ्ट यह वह कि यह एक ट्राइग ने प्रॉड widow प्रफ़वब प्राव जाएब मन्या को, सुल में प्रफ़ झाल! निचया हो! निचया हो! निचया हो!!! हुआ है टूशीन टूँचे है पूल के हैं क्या ये खजाना हो सकता है मताल लगाने का सिफ एक ही तरीका है ये तो डाइनेमिक्स ट्रिक है डाइनामाइट में संतुलन नहीं होता खासकर जब उसमें नमी हो और वो इतना पुराना हो समझ गए क्या एक और ड्राइगन एक और ड्राइगन हो पासकर पना लगाम भाईगन भाईगन क्यों भाईगन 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 यह तो कमाल का है कहा था ना उधर देखो वह वह वाव तो खजाने को ढूंड कर कैसा लग रहा है यह बताओ बढ़िया है हम अमीर हो गए यह डेट देख रहे हो जरा क्या बात है अब हम अमीर है यह देखो हुआ है यह हुता है हुए है हुआ है देखो जो हरा आराम से हाँ यह देट देख रहे हो जरा खजाना डून कर कैसा मैसूस कर रहे हो बढ़िया ऐसा लग रहे है कि हम अमीर हो गए है मसा आ रहे है ना पहले तुम जाओ क्योंकि तुम ट्रॉंक हीट सकते हैं हाँ ठीक है हाँ जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो दमा का हुआ है भागो भागो जल्दी करो तुम ठीक तो हो न कहीं जोटाई मेरा पैर शांत हो जाओ जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो थैंक यू मुझे वहां से बाहर निकालने के लिए और मेरी जान बचाने के लिए मेरी वज़े से ख़जाना नहीं मिला तुम किसी भी ख़जाने से ज़्यादा जरूरी हो एरिक तुम ठीक हो ना बेटे हां बस चोटी मोटी चोटे आई है सबसे पहले मुझे यह बताओ कि इस पुरानी खान में तुम क्या करने आये थे हमें ख़जाने की तलाश कर रहे थे ख़जाने की तलाश? मैं शौप और घर को बचाने के लिए उसे ढूनना चाता था एरिक ख़जाने जैसी कोई चीज नहीं होती हलो हलो आप तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया इस सब के लिए अरे कोई बात नहीं भाई ये मेरा बादी जाहीं तो है अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मेरी तो जान ही निकल जाती आइंदा कभी ऐसे ख़दरना काम के लिए मत जाना ख़जाना एहम नहीं है तुम एहम हो तुम ठीक हो न बेटा तुमने तो हमें डरा ही दिया था दुबारा ऐसी हरकत मत करना तुम जानते हो न हम तुमसे कितना प्यार करते हैं जब किसी परिवार का कोई हिस्सा मुसीबत में होता है तो उसे किसी भी हालत में छोड़ना नहीं चाहिए मुझे लगता है एरिक की इस गलती के लिए मैं ही जिम्मेदार हूँ मुझे पहले ही तुम्हें कॉल कर देना चाहिए था पर मेरे घमण ने मुझे करने नहीं दिया अब जो हो गया सो हो गया जो हो गया सो हो गया तो आप लोग आ गए मुझे आपसे मिलकर अच्छा लगा मेरे पास तुम्हारे बेटे के लिए खबर है हेलो हाई मुझे उनसे कुछ बात करनी है हाँ बिलकुल मुझे यहां दुख रहा है देखे न अहां दिखाओ थोड़ी देर बाद इससे मिल सकते हैं अच्छा ठीक है अराम से चलो हाँ हाँ तो आप आ गए हमने उस आदमें की पहचान कर लिया जो तुम्हारा पीछा कर रहा था पता चला है कि वो धार्मी कलाकृति का सौधागर है और बहुत से देशों में वांटेड है उसे पकड़ने वाले को काफी इनाम दिया जाना था अब चूंकि तुमने उसे पकड़वाया है तो इस इनाम के हगदार तुम तिनों बच्चे हो इसलिए तुम्हें इनाम मिलेगा और खजानी का क्या आपको वो मिला लगता तो यही है कि धमाके में वो सारी चीजें कोलाप्स हो गई इन्हें खोदने में कुछ साल लग सकते हैं अब हो सकता है खजाना हमेशा के लिए खो गया हो एक मिनट मेरे पास कुछ है अरे तुम्हें यह कहां से मिला हिडालगो के खजाने से दिखाओ जरा उसकी डेट देखो देखकर तो लगता है इन्हें हिडालगो की फाउंडरी में ही बनाया गया था देखकर तो लगता है कि यह उस समय का सबसे पहला सिक्का था तो यह मेक्सिको का सबसे पहला सिक्का है सही कहाना अब तो हमें तुमसे माफी माफी मरियाना तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया इन बच्चों को साथ देने के लिए ऐसे कोई बात नहीं है और तो और मैं हमेशा सही ट्रेजर हन पर जाना चाहती थी देखो मैं तुम्हें डिनर के लिए बाहर ले जाना चाहता हूं मुझे लगता है ये बढ़िया रहेगा